हेलो डियर स्टूडेंट्स, ये एक क्वेश्चन है के वी पी वाई 2017 का, और जो हमारे एक रेगुलर व्यूअर हैं गीता बहादुरी जी, उन्होंने पूछा था और मैं उनका धन्यवाद करना चाहूँगा इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से कि इतना ब्यूटीफुल क्वेश्चन उन्होंने प्रेजेंट किया। आप लोगों ने देखा होगा कि आज मैंने इस क्वेश्चन का एक सॉल्यूशन डाला था पहले, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा था कि ये इतना अच्छा क्वेश्चन है कि इस क्वेश्चन के साथ जस्टिस नहीं होगा अगर मैं इसे सिंपली फार्मूले से सॉल्व कर दूं या फिर कोई भी एक रेडीमेड फार्मूला लगा के छोड़ दूं। यहाँ पे एक, यहाँ इस क्वेश्चन से काफ़ी कुछ सीखने वाला ये क्वेश्चन है और काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये। तो क्वेश्चन आप लोग को इमेज में मिल जाएगा। तो आइए इस क्वेश्चन से हम लोग कुछ लर्न करते हैं। ये जो क्वेश्चन है ये सिर्फ art of problem solving series का क्वेश्चन नहीं है। इस क्वेश्चन में दरअसल हम लोग कुछ सीखेंगे भी, यानी कुछ थ्योरेटिकल एस्पेक्ट्स हैं और हम लोग क्या करेंगे कि इस क्वेश्चन में कुछ चीज़ डिराइव करने का कोशिश करेंगे ताकि ऐसा क्वेश्चन अगर कहीं आए तो हम लोग उसे सॉल्व कर पाएँ। और एक और बात मैं पहले ही बता देना चाहता हूँ कि ये हार्मोनिक प्रोग्रेशन के सम का क्वेश्चन है और मैंने अपने मेथड से कोशिश किया है दो मेथड से कि इसे मैं सॉल्व करूं, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि हार्मोनिक प्रोग्रेशन का जो सम है उसका कोई प्रिसाइज मेथड अभी तक है नहीं हमारे पास कि कैसे प्रिसाइज वैल्यू निकालते हैं, सब जगह अप्रॉक्सीमेशन है। तो मैंने भी अप्रॉक्सीमेटली कैलकुलेट करने का कोशिश किया है कुछ मेथड से, तो बताइएगा कमेंट सेक्शन में कैसा लगा, और आप लोग भी अपने मेथड्स को बताने का कोशिश की, बताने का, अगर आप लोग इससे अच्छे मेथड से सॉल्व करते हैं तो ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में, या फिर हमारे ईमेल आईडी पे मेल करके बताइएगा, क्योंकि डिस्कशन होना बहुत ज़रूरी है लर्निंग के लिए। सिर्फ प्रॉब्लम सॉल्व करना या एग्जामिनेशन निकालना एम नहीं होना चाहिए, हमें हमारा लर्निंग होते रहना चाहिए, हमें कुछ कुछ नया सीखने को मिलते रहना चाहिए। तो क्वेश्चन एक्चुअली क्या कह रहा है देखते हैं। क्वेश्चन हमारा कह रहा था कि one plus one by two plus one by three plus one by four till dot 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 one by n is greater than equal to four. और यहाँ आपसे ये n का वैल्यूज पूछ रहा था कि n किस रेंज में लाई करेगा। ये पूछ रहा था क्वेश्चन कि n हमारा किस रेंज में लाई करेगा। अब देखिए, आप एक बात देख रहे होंगे कि one by one, one by two, one by three, one by four, जो बिगिनर्स हैं उनके लिए मैं बता रहा हूँ कि इसका जो डिनोमिनेटर्स है वो क्या है अरिथमेटिक प्रोग्रेशन में। तो ऐसे सीक्वेंस को हम क्या बोलते हैं या ऐसे प्रोग्रेशन को हम लोग क्या बोलते हैं, ये हार्मोनिक प्रोग्रेशन होता है, हार्मोनिक प्रोग्रेशन होता है। आप लोगों ने पढ़ा होगा एपी का सम, जीपी का सम, लेकिन एचपी का सम आप लोगों ने कभी स्कूल के बुक्स में नहीं देखा होगा, क्योंकि ये इसके लिए कॉलेज लेवल का मैथमेटिक्स ज़रूरी है इसके सम को निकालने के लिए। फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ कि इजी वे में प्रेजेंट करूँ इस चीज़ को। अब देखिए कि ये पूछ रहा है हमसे कि इस, इसको हम लोगों ने ऐड किया और वो greater than equal to four होना चाहिए। अब देखिए कि n का value greater than equal to four यानी कि वो क्या हो सकता है, ये वैल्यू फाइव को भी टेंड कर सकता है, सिक्स सेवन कुछ कुछ को भी टेंड कर सकता है। तो उस समय n जो है हमारा वो बढ़ता चला जाएगा। तो दरअसल ये क्वेश्चन का पूछने का मतलब है कि अगर इक्वल टू फोर लेते हैं हम लोग तो वहाँ पे n का क्या रेंज होगा, मतलब एक अप्रोक्सीमेशन आपसे ये जानना चाह रहे हैं क्वेश्चन, ठीक है ना। जैसे देखिए इसी सीक्वेंस को अगर मैं ऐसा लिख दूं one plus one by two plus one by three plus one by four dot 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 one by n is equal to ten, तो ये भी सही है क्योंकि greater than equal to four यानी टेन भी हो सकता है, ठीक है, हंड्रेड भी हो सकता है, तो उसके हिसाब से एन भी चेंज होता रहेगा। तो फोर के लिए जो बाउंड्री कंडीशंस है, जो लोअर बाउंड दिया है, उसके लिए हमें वैल्यूज निकालना है। सबसे पहले ये समझना जरूरी है। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले कुछ हम लोग ग्राफ बनाते हैं, डायग्राम बनाते हैं और उसको थोड़ा आखिर देखिए मैंने एक वीडियो डाला था उसमें मैंने बताया था कि y is equal to one by x के फॉर्म में कैसे इसके ग्राफ को हम लोग निकाल सकते हैं, और मैंने वहाँ एक्सप्लेन नहीं किया था, यही कारण है कि मैं दूसरा वीडियो लेकर आया हूँ आज। तो इसका जो ग्राफ होगा ये होगा ऐसा, y is equal to one by x. अब देखिए वन बाई एक्स क्यों ले रहा हूँ, क्योंकि ये जो एलिमेंट्स हैं ये सब इस पर सब्सटीट्यूट आप करेंगे, second element two one by two, third element three one by three, four one by four, ऐसे करके। अब हमें क्या करना है, मान लीजिए वन यहाँ पे है, टू यहाँ पे है, थ्री यहाँ पे है, फोर यहाँ पे है, ऐसे, ठीक है। तो हम लोग रेक्टेंगल्स यहाँ पे ड्रॉ करते हैं, वो एरिया अंडर कर्व का जो कॉन्सेप्ट है वही यूज कर रहे हैं यहाँ पे, ऐसे ऐसे रेक्टेंगल्स ड्रॉ करते हैं, ठीक है। अब देखिए अगर मैं मान लीजिए इसे बाहर की ओर प्रोजेक्ट कर देता हूं ऐसे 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 ऐसे, ठीक है। अब अगर, अगर मैं एक्चुअली क्या करता हूं पहले कि फाइव या सिक्स टर्म्स का लेता हूं, उसके बाद कुछ रिजल्ट्स हम लोग निकालेंगे जिसको जनरलाइज करेंगे, ठीक है, बाद में जनरलाइज करेंगे। तो एक चीज़ देखिए कि मुझे चाहिए ये वाला लेंथ क्या होगा, ये बताइए, ये वाला लेंथ क्या होगा, ये होगा वन अपॉन वन। क्यों? क्योंकि फंक्शन है हमारा y is equal to one upon x. ये लेंथ क्या होगा, वन अपॉन टू।
ये लेंथ क्या होगा? वन अपॉन थ्री। ये लेंथ क्या होगा? One upon four, one upon five, one upon six. और सबका जो विड्थ है वो क्या है? यहाँ से यहाँ का जो विड्थ है सारे रेक्टेंगल्स का वो हमारा वन यूनिट्स है। तो अगर हम रेक्टेंगल्स का एरिया कैलकुलेट कर लें, इसका, इस रेक्टेंगल का एरिया क्या होगा? वन इंटू वन, इसका एरिया क्या होगा? One by two into one, one by three into one, ऐसे करके आएगा। लेकिन एक बात देखिए कि अगर मैं रेक्टेंग-, जो रेक्टेंगल का एरिया है वही ये मेरे से एक्चुअली पूछ रहा है, तो मतलब जो समेशन है वो एक्चुअली यही है कि सारे रेक्टेंगल का एरिया का ये। अब हम लोग के पास दो तरीका है इस, मतलब हम लोग ये बोल सकते हैं कि ये सारे रेक्टेंगल के एरिया के सम को हम लोग अप्रॉक्सीमेट कर सकते हैं इस एरिया अंडर द कर्व के। ये जो y is equal to one by x है, इसके एरिया अंडर द कर्व से हम लोग इसको अप्रॉक्सीमेट कर सकते हैं। तो एक दो तरीके से हम लोग इसको निकालने का कोशिश करेंगे। देखिए ये जो, ये जो ज्योमेट्रिकल फिगर है वो असली में क्या है, ये मान लीजिए मैं इसका नाम देता हूं ए बी सी और डी, ठीक है। मैं यहां पे इसे ड्रॉ करता हूं ताकि आप लोगों को क्लियर रहिए। ए बी सी और डी, ये एक ट्रेपेजियम है। ट्रेपेजियम का एरिया क्या होता है? Sum of parallels half into sum of parallel sides into distance between parallel sides. तो ये है हमारा वन, ये हमारा वन बाई टू और ये डिस्टेंस है वन। इसी ढंग से सब एक ट्रेपेजियम है, जैसे ये भी एक ट्रेपेजियम है, ये भी एक ट्रेपेजियम है नीचे वाला पार्ट। तो अगर हम लोग उस ट्रेपेजियम के एरियाज को ऐड कर लें तो बात बन सकता है, यानी एरिया अंडर द कर्व को हम लोग अप्रॉक्सीमेट कर सकते हैं। तो हम लोग लिखते हैं सारे ट्रेपेजियम्स का area one by two into one, one क्या है? Distance between the parallel sides. उसके बाद सम ऑफ पैरेलल साइड्स, तो सम ऑफ पैरेलल साइड्स क्या होगा? One plus one by two. दूसरा क्या होगा? One by two plus one upon three. ऐसे करके हम लोग इसको कहां तक लिख सकते हैं? One upon three plus one upon four, ठीक है। उसके बाद one upon three, one upon four, फिर लिख सकते हैं हम लोग one upon four plus one upon five plus one upon five plus one upon six. अभी मान लीजिए कि मैं सिक्स टर्म्स का ही बात करता हूं, ठीक है। क्यों? क्योंकि देखिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करना एम नहीं है, इस क्वेश्चन से कुछ मुझे आप लोग को सिखाना है बहुत अच्छा चीज। तो ये देखिए ये सिक्स टर्म्स का हम लोग एरिया कैलकुलेट किए, ओके। अब देखिए अगर मैं इसे थोड़ा रीअरेंज कर दूं, इस एरियाज को थोड़ा रीअरेंज कर दूं, तो क्या लिख सकता हूं मैं यहां से? इसे डिलीट करता हूं, क्या लिख सकता हूँ मैं? इसे ऐसा लिख सकता हूँ कि a is equal to, मान लेते हैं टोटल एरिया a है, तो one by two into one by two into one plus one by two plus one by three plus one by four plus one by five. ठीक है, मैं पर्पसफुली वन बाई फाइव तक ही लिख रहा हूँ। उसके बाद देखिए ऐसा लिख सकते हैं one upon two plus one upon three plus one upon four plus one upon five plus one upon six. क्या ऐसा लिखने में कोई दिक्कत है? पूरा सम वही का वही है, बस मैंने थोड़ा सा इधर उधर चेंज किया है इसको। ठीक है, ओके, ये हो गया हमारा एरिया। अब मान लीजिए let us से, let us से कि मैं एक टर्म डिफाइन करता हूं एच एन, मैं एक टर्म डिफाइन करता हूं एच एन, और जिसको लिखता हूं one plus one by two plus one by three till one upon n. Okay, ऐसा मैंने लिख दिया। तो ए को क्या लिख सकते हैं हम लोग? ए को क्या ऐसा नहीं लिख सकते हैं कि a is equal to one by two into one by two into one से लेके वन बाई फाइव। अगर वन बाई सिक्स होता तो हम लोग एच सिक्स लिख सकते थे उसको, है ना। तो क्या ऐसा नहीं लिख सकते हैं कि H six minus one upon six, H six minus one upon six और प्लस इसे क्या लिख सकते हैं, H six minus one, H six minus one. ठीक है, दोनों को मैं चाह रहा हूं एक कॉमन टर्म के, अ, इसमें एक्सप्रेस करना, एच सिक्स के ही टर्म में, इसलिए इसे एच फाइव नहीं लिखा। तो ये हो गया हमारे पास ये चीज़। अब देखिए क्या एरिया को यहाँ से अगर हम लोग अलजेब्राइक सिंप्लीफिकेशन करें तो ऐसा नहीं लिख सकते कि twice of H six, twice of H six minus one minus one upon six लिख सकते हैं ऐसा। अब यहां से अगर वन बाई टू को अंदर ले जाएं तो लिख सकते हैं H six minus one upon two minus one upon six into two. ठीक है, अब देखिए ये जो एरिया निकला हमारे पास, ये जो एरिया आया ये एक्चुअली क्या आया कि ये एरिया आ गया वन टू सिक्स का, वन टू सिक्स में ये एरिया दे दिया अप्रॉक्सीमेटली। क्या मैं उसी एरिया को डेफिनेट इंटीग्रल के फॉर्म में नहीं लिख सकता हूं? लिख सकता हूं ना, जैसे ऐसे, यानी integral one to six, integral one to six one upon x d x, ये जो होगा क्या ये अप्रॉक्सीमेटली इसके इक्वल नहीं होगा?
अप्रोक्सीमेटली, क्योंकि हम लोग यहाँ पे ज्योमेट्रिकली कैलकुलेट कर रहे थे तो वो एग्जैक्ट उसके इक्वल नहीं होगा। तो इसको हम लोग अप्रोक्सीमेटली क्या लिख सकते हैं, एल एन सिक्स, ठीक है, क्योंकि एल एन वन तो जीरो हो जाएगा। अब देखिए एक इंटरेस्टिंग पार्ट शुरू हो रहा है इस क्वेश्चन में कि एच सिक्स को, इस दोनों को अगर हम लोग कंपेयर करें, कंपेयर नहीं कर सकते हैं लेकिन अप्रोक्सीमेटली इक्वल है तो हम लोग कंपैरिजन करें, क्योंकि हार्मोनिक सम का जो, हार्मोनिक प्रोग्रेशन का जो सम्स है वो पूरा अप्रोक्सीमेशन पे बेस्ड है, इसका कोई कंक्रीट मेथड नहीं है हमारे पास। तो हम लोग लिख सकते हैं H six minus half minus one by six into two is equal to L N six. Is equal to लिखना गलत है, अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू, ठीक है, ये रिजल्ट आया। अब यहां से हम लोग एक और चीज लिख सकते हैं कि therefore H six, H six is approximately equal to one by two plus one by six into two plus L N six, ठीक है। अब चलिए आगे, अगर मैं इस रिजल्ट को जनरलाइज करूं तो क्या मैं ऐसा लिख सकता हूं कि H N is equal to L N of N plus one upon two plus one upon two into N, one upon two into N, ठीक है। अब देखिए यहां पे यूलर ने, यूलर एक मैथमेटिशियन थे, उन्होंने हार्मोनिक प्रोग्रेशंस पे बहुत काम किया और उन्होंने यहां से एक रिजल्ट निकाला था, वो था कि if, if n tends to infinity, अगर n infinity को टेंड करे यहां पे, तो अगर n यहां पे इंफिनिटी को टेंड करे तो हम लोग लिख सकते हैं, यानी मैं अगर ऐसा लिख दूं कि limit n tends to infinity और h n minus L N n, तो ये जो टर्म आया इस तरफ वाला वो एक कांस्टेंट निकल के आ रहा था, वो एक कांस्टेंट निकल के आ रहा था जिसको उन्होंने नाम दिया गामा। अगर n infinity को टेंड करे तब, और जिसका वैल्यू अप्रॉक्सीमेटली इक्वल था 0.577 के, 0.577 के। इस कांस्टेंट को हम लोग बोलते हैं यूलर, यूलर मैसेरोनी कांस्टेंट, ठीक है, इस कांस्टेंट को हम लोग बोलते हैं यूलर मैसेरोनी कांस्टेंट। अब देखिए इस प्रॉब्लम में आप सोच रहे होंगे कि इसका क्या यूज है। ठीक है, इस प्रॉब्लम में, इस प्रॉब्लम को इससे इजी तरीके से भी बना सकते हैं, लेकिन मेरा मकसद था यहाँ पे ये चीज़ सिखाना। अब देखिए कि अगर मैं अपने प्रॉब्लम का केस लेता हूँ, एच एन हमारा जो था उसकी जगह पे मैं अप्रॉक्सीमेटली अगर इस वैल्यू को लिखूं, यानी L N of n plus half plus one by two into n and that is equal to four लेता हूं मैं, मान लीजिए, ठीक है, that is equal to अगर मैं फोर लेता हूं तो आप बताइए कि क्या ये इक्वेशन सॉल्व कर पाना संभव होगा। मतलब अगर मैं ऐसा लिख लेता हूं L N of n plus, इसको उधर ले जाता हूं, फिर भी ये इक्वेशन सॉल्व कर पाना मुश्किल होगा। तो हम लोग अप्रॉक्सीमेशन कर रहे हैं, यहाँ भी ये अप्रॉक्सीमेशन है, तो अप्रॉक्सीमेशन में इस चीज़ को हम लोग हटा देते हैं, one by two into n को हटा लेते हैं ताकि हम लोग थोड़ा सॉल्व कर पाए ईजिली। और ये तो श्योर है कि जो वैल्यू हमारा आएगा वो, वो एग्जैक्टली नहीं आने वाला है इनका वैल्यू, ठीक है, वो एग्जैक्ट वैल्यू नहीं आने वाला है, बस एक रफ आइडिया देगा। तो एल एन प्लस, इसको हम लोग अप्रॉक्सीमेटली लिख दे रहे हैं, L N plus one by two is equal to four. तो L N n is equal to seven upon two और n is equal to e to the power seven upon two. इसका आप रफ आइडिया भी निकाल सकते हैं, ई का वैल्यू जो है उसको डिवाइड कर दीजिए, लगभग फोर से, फोर का पावर लेके निकाल सकते हैं रफ वैल्यू। फिर भी मैंने इसका एग्जैक्ट वैल्यू कैलकुलेट किया है और ये वैल्यू आता है थर्टी थ्री के करीब। तो देखिए एक चीज़ आपको मिल रहा है यहाँ से कि जो n हमारा होगा वो थर्टी थ्री होगा, और यहाँ से भी आप क्वेश्चन में टिक मार सकते हैं कि फर्स्ट ऑप्शन is correct. ये थर्टी थ्री प्रिसाइज तो नहीं है लेकिन उसी के आसपास होगा, हो सकता है थर्टी हो या फिर हो सकता है ट्वेंटी एट ट्वेंटी नाइन हो, कुछ भी हो। वो भी आप निकाल सकते हैं कि क्या होगा, ये कौन सा बाउंड है। जैसे देखिए ये क्या था यहाँ पे, ग्रेटर देन इक्वल टू, यहाँ greater than equal to, greater than equal to, तो n should be greater than equal to thirty three, ऐसा करके आ रहा है बाउंड, ठीक है। तो n का वैल्यू, अब ग्रेटर देन का बात तो हम लोग नहीं यहाँ पे लेंगे क्योंकि वो पूरा जो इनइक्वालिटी है वो कह रहा है कि वो ग्रेटर देन फोर है, तो वो कुछ भी हो सकता है ना, फोर से बड़ा, फाइव सेवन एट कुछ भी हो सकता है। तो इसीलिए मैं इक्वालिटी का बात कर रहा हूँ कि इक्वालिटी, क्योंकि क्वेश्चन में दिया है ग्रेटर देन इक्वल टू, तो इक्वल टू पे n is equal to thirty three आ रहा है, ठीक है। अब चलिए ये इससे तो हमारा आ गया कि option one is correct, option one is correct. अब अगर देखिए मैं किसी दूसरे मेथड से इस क्वेश्चन को सॉल्व करता हूं और वहां पे मान लीजिए कि n का जो बाउंड आता है वो मान लीजिए फिफ्टीन है या सिक्सटीन है, तो उसमें घबराने की जरूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पूरा अप्रॉक्सीमेशन का गेम है। यहाँ मैं जिस मेथड से अप्रॉक्सीमेट कर रहा हूँ वो हो सकता है वैल्यू थर्टी थ्री दे रहा है, वहां से हो सकता है ट्वेंटी आए, इसीलिए जो आपका आंसर भी है वो भी प्रिसाइज आंसर नहीं दिया है के वी पी वाई ने।
या फिर जो आईआईएससी ने सेट किया है पेपर को, उसने प्रिसाइज आंसर नहीं दिया है, क्योंकि वो जान रहा है कि प्रिसाइज आंसर कैलकुलेट करना मुश्किल है। हाँ, लेकिन हमारा आंसर उस रेंज में ज़रूर लाई करना चाहिए। तो यहाँ से आया एन इक्वल टू थर्टी। अब चलिए इससे एक ईजी मेथड, ये तो सिखाना था आपको कि कैसे यूलर ने डेवलप किया ये पर्टिकुलर चीज़ और कैसे एक तरीका हो सकता है कैलकुलेट करने का। अब दूसरे वे पे आते हैं। हमारे पास जो इनइक्वालिटी है जो क्वेश्चन में दिया हुआ है one by two plus one by three plus one by four ऐसा करके पूरा, and that is greater than equal to four. अब एक बात बताइए कि अगर मैं यहाँ पे एक चीज़ करूँ, यानी one plus one by two plus one by three की जगह वन बाई टू लिख लेता हूँ, plus one by four, one by five, one by six, one by seven, यहाँ क्या आएगा वन बाई फाइव, यहाँ क्या आएगा वन बाई सिक्स, यहाँ क्या आएगा one by seven, one by eight, ऐसे करके ये जाएगा। तो इन चारों टर्म्स को की जगह पे मैं मान लीजिए वन बाई फोर ही ले लेता हूँ, वन बाई फोर ही ले लेता हूँ। इसी ढंग से हम लोग आगे चलेंगे, लेकिन उससे पहले एक चीज़ एनालाइज कर लेते हैं। देखिए वन बाई थ्री छोटा है वन बाई टू से, वन बाई फाइव छोटा है वन बाई फोर से, वन बाई सिक्स छोटा है वन बाई फोर से, वन बाई सेवन छोटा है वन बाई फोर से। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, छोटे वैल्यूज की जगह बड़ा वैल्यूज पुट कर रहे हैं। That means इस सीरीज का जो वैल्यू होगा समेशन का, उससे बड़ा चीज हमारे पास मिलने वाला है, यानी this is greater than equal to that. ठीक है, अब यहाँ पे मैं क्या लिख सकता हूँ, और यहाँ से भी मैं एक्चुअली आपको कुछ सिखाना चाह रहा हूँ। मैं यहाँ पे भी फाइनली तुरंत आंसर पे नहीं आऊँगा, आंसर तो मैं कैलकुलेट कर सकता हूँ इजिली यहाँ से, मैं बताऊंगा कहाँ पे कैलकुलेट करेंगे, लेकिन यहाँ से भी मैं कुछ जनरलाइज रिजल्ट निकालना चाह रहा हूँ। अब देखिए वन बाई एट लिखेंगे, वन बाई एट कि किसको रिप्लेस करेंगे, one by nine, one by ten, सबको वन बाई एट से। और ये कितनी बार होगा, one by eight, one by nine, ऐसा करके कहाँ तक जाएगा, वन बाई फिफ्टीन तक। फिर हम लोग क्या लिख सकते हैं, वन बाई फिफ्टीन तक नहीं, मतलब यहाँ पे मैं इसे हटा दूँ, वो उसमें था, इसमें वन बाई फिफ्टीन तक ये जाएगा, तो ऐसा वन बाई एट लिख लिया। Similarly one by sixteen, one by sixteen लेके हम लोग कैलकुलेट करेंगे। ठीक है, ये टू टाइम्स है, ये फोर टाइम्स है, तो ये कितना होगा, एट टाइम्स होगा, ये कितना होगा, सिक्सटीन टाइम्स होगा, और one by thirty two, one by thirty two लेके करेंगे तो वो आगे बढ़ता था। तो वन बाई थर्टी टू हमें करने की ज़रूरत नहीं है। हम लोग ऐसा करते हैं कि यहाँ से हमें एक जनरलाइज रिजल्ट निकालना है, तो लिख लेते हैं one upon n plus one upon two. Last वाले टर्म को लिखने का कोशिश कर रहा हूँ मैं, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं लास्ट टर्म लिखने का कोशिश करूँ तो कैसे लिखूंगा, वन बाई वन बाई, यहाँ पे इस ओरिजिनल सीरीज में देखिए one by n plus one upon two, one by n plus one upon two plus dot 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 one upon n minus one plus one upon n, ऐसा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं कि one by n upon, n plus one upon two को हम लोग कंटिन्यू किए ऐसे, और ये जितना भी टाइम्स है उससे मुझे मतलब नहीं है। तो this is equal to, this is greater than, ये मान लेते हैं कि यहाँ पे सबका जो वैल्यू आएगा वो क्या आएगा, इसका वैल्यू क्या आ रहा है, वन आ रहा है, इसका वैल्यू क्या आएगा, सबका समेशन वन, इसका सबका समेशन क्या आएगा वन, सबका समेशन वन आएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ से हम लोग लिख रहे हैं one plus one plus one plus कितना टाइम्स, के टाइम्स, के टाइम्स, ठीक है, के टाइम्स, मतलब, ये के टाइम्स तक चला। तो ओवरऑल इसका वैल्यू क्या आएगा, के आएगा। के क्या होगा, कोई इंटीजर होगा हमारा, के बिलोंग्स टू जेड, ठीक है ना। अब देखिए मुझे चाहिए कि कितना नंबर ऑफ एलिमेंट्स है यहाँ पे, कितना नंबर ऑफ एलिमेंट्स यहाँ पे है, मतलब इसमें नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितना है, तो वो कैसे काउंट करेंगे। फर्स्ट में कितना एलिमेंट था, वन, सेकेंड में कितना था, टू, थर्ड में कितना था, फोर, फिफ्थ में कितना था, एट, ऐसे करके। तो आप देख रहे हैं सेकेंड में क्या हो रहा है, two to the power one, third में क्या हो रहा है, टू टू the power to, तो केथ में क्या होगा, two to the power k minus one. तो ये क्या है, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन है, और आप इसका सम लिख सकते हैं, है ना, आप इसका सम लिख सकते हैं। तो इसका सम क्या आएगा, इसका सम मान लेते हैं कि n है ना, वो हमारा जो नंबर ऑफ एलिमेंट्स है, n is equal to one into two to the power k minus one upon two minus one, यानी नंबर ऑफ एलिमेंट्स जो आ रहा है वो आ रहा है two to the power k minus one, ठीक है। और k क्या था हमारे इस क्वेश्चन के केस में, k क्या होगा आप जरा सोचिए, इस क्वेश्चन के केस में one plus one plus one plus one, चार बार k, ठीक है। दरअसल ये उससे बड़ा है, वो एग्जैक्ट वैल्यू नहीं देगा लेकिन आसपास देगा। तो two to the power four minus one यानी सिक्सटीन माइनस वन फिफ्टीन, एन का वैल्यू फिफ्टीन है। अब वो उससे छोटा के लिए है तो हो सकता है कि वहां पे कुछ डिफरेंट हो, लेकिन एक बात तो श्योर है कि आपका जो फर्स्ट ऑप्शन है उसी में ये एन लाई करेगा।
ठीक है? तो अब हम लोग एक जनरल रिजल्ट यहाँ से निकालना चाह रहे हैं, n is equal to two to the power k minus one. ये हमारा एक जनरलाइज्ड रिजल्ट आ गया कि अगर मान लीजिए कि मुझे कभी सीक्वेंस दिया हुआ है और उस पर एक अपर बाउंड दे दिया है कि जैसे एक सीक्वेंस दे दिया है one plus one by two plus one by three ऐसे करके, और यहाँ दे दिया है कि it is greater than equal to मान लीजिए थर्टी टू, तो यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं कि इसमें जो नंबर ऑफ एलिमेंट्स होगा वो अप्रॉक्सीमेट कर सकते हैं, एग्जैक्ट नहीं, approximate two to the power thirty two minus one, इससे कम होगा। ठीक है, कम होगा या ज़्यादा होगा, फिर से सोचिए, हम लोग इससे बड़े सीरीज का बात कर रहे थे, तो इससे बड़े सीरीज का बात कर रहे थे तो बड़े सीरीज में कम एलिमेंट्स मिलके ही एक नंबर को टेंड कर लेंगे, छोटे सीरीज में ज़्यादा एलिमेंट्स होंगे, यानी इससे बड़ा होगा आपका वो चीज़। तो जो, जो नंबर ऑफ एलिमेंट्स होगा छोटे वाले टर्म में वो इससे बड़ा होगा। ठीक है, तो दोनों से एक रफ आइडिया ही निकला, एग्जैक्ट आइडिया इस क्वेश्चन में निकालना थोड़ा, मैं एग्जैक्ट निकालना नंबर वो इम्पॉसिबल है मेरे ख्याल से। तो ये दोनों मेथड्स था एक्चुअली, कुछ आप लोगों को सिखाने के लिए भी था, और दोनों मेथड से एक आंसर तो निकल के आ रहा है कि जो पहला ऑप्शन है वही होगा, जो फर्स्ट ऑप्शन क्वेश्चन में दिया हुआ था कि समथिंग थर्टी से कम या कुछ सिक्सटी से कम और ट्वेंटी से ज़्यादा ऐसे करके, वो देख लीजिएगा आप लोग इमेज में, वही होगा पहला ऑप्शन। तो I hope कि ये क्वेश्चन आप लोगों को अच्छा लगा होगा, आप लोगों ने एंजॉय किया होगा इस क्वेश्चन को, और it is very equally likely कि आप लोग इससे अच्छे सॉल्यूशंस निकाल सकते हैं, क्योंकि आप लोग यंग माइंड्स हैं, तो हो सकता है कि इससे अच्छा सॉल्यूशन पे आप लोग पहुंच जाएं। आप लोग अभी स्टडी कर रहे हैं उस क्लास में, तो अगर आप लोग के पास कोई भी अच्छा सॉल्यूशन है तो प्लीज़ बताइए, ताकि मैं भी कुछ सीख सकूं इस चीज़ से। ठीक है, तो thanks a lot, देखते रहिए वीडियो, और अगर अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा। Thank you.